के लिए आप सब, आप सभी को करना क्या होगा, सबसे पहले अपने मोबाइल के क्रोम को ओपन करना है। यदि आप डेस्कटॉप पे कर रहे हो तो सिंपल सा क्रोम को ओपन करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में लिखना है health card. क्या लिखना है? Health card. तो मैं जैसे कि health card मैंने लिख दिया, तो यहाँ पर आपके सामने कई सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो थोड़ी नेट स्लो है तो वेट कर लेते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मेरे स्क्रीन पर जियो पेज ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखता है हेल्थ आईडी होम। तो आप सिंपल से इसको ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको दिखा देखने को मिला होगा create your health ID now. तो अपन इसको सिंपल से क्लिक करते हैं और यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे। यहाँ पर आपको दिख रहा है create generate a Aadhaar card, generate a driving licence. तो हम फिर सिंपल सा भी अभी आधार कार्ड से करके दिखाएंगे। और यहाँ इसमें कई बार ऑप्शन भी होते हैं कि बिना मोबाइल नंबर के भी, तो सॉरी बिना आधार कार्ड के, तो अभी हम आधार कार्ड से करके देखते हैं। तो यहाँ पर आपको करना क्या होगा, सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड डालना होगा, ठीक है। आधार कार्ड डालने के बाद यहाँ पर I agree और I am not robot करके यहाँ पर आपको सबमिट कर देना। तो फिलहाल मैं इसको सबमिट करके आपको आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने अपने इस फॉर्म पे अपने आधार कार्ड के नंबर को फिल कर दिया है। अब मैं I agree को क्लिक करके I am not robot को कैप्चा को फिल करता हूँ। इसके बाद मैं सबमिट का ऑप्शन करता हूँ। यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन को क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन में दिखा रहा होगा कि यहाँ पर जो आपने आधार कार्ड डाला था उसमें एक ओटीपी आया होगा। मतलब आप जो आपके आधार कार्ड में जो नंबर है उस पर एक ओटीपी आया, तो उस ओटीपी को यहाँ पर आपको डालना होगा। यहाँ पर मैं सिंपल ओटीपी डाल के सबमिट करके आपको इसके आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर ओटीपी को फिल कर दिया। यहाँ पर ओटीपी को फिल करने के बाद यहाँ पर आपको इंटर मोबाइल नंबर, तो यहाँ पर आपको वो मोबाइल नंबर डालना है जो आपके पास हो, या कि आपके पास आधार कार्ड वाला भी तो उसको भी आप डाल सकते हो। तो फिलहाल मैं चलिए मोबाइल नंबर को डाल के सबमिट करके दिखाता हूँ आपको आगे का प्रोसेस। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर मेरे जो मोबाइल नंबर डाला था उस पर एक ओटीपी आया होगा। तो फिलहाल मैं ओटीपी को देखता हूँ, ओटीपी क्या आया। अब मैं ओटीपी को फिल करके सबमिट करके आगे का प्रोसेस शो करता हूँ आपको। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने मेरी जो मैंने ओटीपी को फिल किया, ओटीपी को फिल करने के बाद यहाँ पर मेरे को जो मेरी जिसका आप हेल्थ का आईडी आईडी बना रहे हो, यदि आप खुद की बना रहे हो तो यहाँ पर उसकी आपकी प्रोफाइल शो होने लगेगी। तो यहाँ पर आपको उसका प्रोफाइल शो होने लगा है। और यहाँ पर एक चीज़ मेन है, यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर हेल्थ आईडी, यहाँ पर आपको डालना क्या है, जैसे कि आपका फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम, वहाँ पर आपका जो यूजर आईडी होता है उसी प्रकार यहाँ पर भी आपको एक हेल्थ आईडी बनाना होगा। यह इसमें आपको जो ए बी सी डी टाइप के होते हैं इनको आपको भरना होगा। तो आप क्या करिए, आप क्या करिए अपने जो नाम है उसको एक कैपिटल पे लिखिए। तो फिलहाल मैं चलिए आपको फिल करके दिखाता हूँ। तो मैंने कैपिटल में फिल करा, फिर एक स्मॉल में अपना नाम डालता हूँ, ठीक है। इसके बाद अपना मोबाइल नंबर के आप फोर डिजिट डाल दो, ठीक है ना।
कितने फोर डिजिट आप डाल दो, ठीक है। तो ये मैंने इसको फिल कर दिया। तो यहाँ पर कई बार लोगों का ये गलत बताएगा, ठीक है, क्योंकि यह मेरा नहीं है इसलिए यहाँ पर गलत बता रहा है। तो ये फिलहाल जिनके नाम पे मैं उनका नाम डाल के यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपको जो यूजर आईडी बनाना होगा, मतलब पी एच आर एड्रेस बनाना होगा, तो आप इस टाइप से पी एच आर एड्रेस बनाएंगे। फिर इसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको अपना सिंपल सा जीमेल डाल देना है। फिर यहाँ पर आपको एड्रेस और फिर इसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट जो होगा जो ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं जीमेल को फिल करके आपको आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो मेरा जीमेल है, जो health card आईडी है, वो मेरा पूरी तरह से बन के तैयार हो चुका है। आप देख सकते हो जो health card आईडी है पूरी तरह से बन के तैयार हो चुका है। तो इस तरह आपको भी आप जब बनाओगे तो इस प्रकार जो health card आईडी, आईडी बनेगा। तो यहाँ पर से आपको यहाँ पर आप दिखेगा एक option download health ID card, ठीक है। तो यहाँ पर से आप देख सकते हो जो मैंने इसे क्लिक कर दिया, ये जो है डाउनलोड health id card है वो डाउनलोड हो गया है। जैसे कि आप देख सकते हो जो मेरे एंटीवायरस है उस फोटो को स्कैन कर रहा है जो डाउनलोड हो रहा है, ठीक है। इसके बाद आपको दिखा बता दूं कि जो यहाँ पर इसका ऑप्शन है, यहाँ पर कई सारे आपको ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको उसका क्यू आर कोड दिखेगा आपकी हेल्थ आईडी का, और माई अकाउंट पे आप जब टिक करोगे यहाँ पर आप फिर से अपने प्रोफाइल को एडिट कर सकते हो, पासवर्ड सेट कर सकते हो, ईमेल डाल सकते हो, नया मोबाइल नंबर या केवाईसी और डीएक्टिवेट, मतलब आप जो एक्टिवेट किए हो health id card को उसे फिर से डीएक्टिवेट कर सकते हो। और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको इस लॉग आउट करने का ऑप्शन भी होता है। तो इस प्रकार दोस्तों आज मैंने आपको जो health card आईडी बनाने का तरीका बताया है वो आपको अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा। तो यदि वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके कमेंट करके वीडियो कैसी लगी है, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं ऑनलाइन वर्क से रिलेटेड कोई भी अपडेट अपने इस चैनल पे डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी को प्राप्त हो सके और आप फ्री में अपने जो ऑनलाइन का वर्क है वो कर सको। So thanks for watching my video.